नमस्कार, MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दोस्तों, कभी-कभी कुछ दृश्य, कुछ घटनाएं, कुछ हेडलाइंस बहुत अपसेट करती हैं और राजनीति का गिरता स्तर तो अब हदें पार कर चुका है। जो यूथ इस समय आप सड़कों पर देख रहे हैं, उससे rahulgandhi को कोई लगाव नहीं है। आई I mean mean, जो स्टूडेंट्स नीट को लेकर के इस समय आप सड़कों पे देख रहे हैं, उससे राहुल को कोई लगाव नहीं है। राहुल को लगाव है तो उस शोर से, क्योंकि उस शोर को rahulgandhi कैश कराना चाहते हैं। और चुनाव से पहले आपको याद होगा rahulgandhi ने क्या कहा था, उन्होंने एक भविष्यवाणी कर दी थी, देश जलेगा। और अब वो इस दिशा में रणनीति बना रहे हैं, एक स्ट्रेटजी पर काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। थू ऐसी राजनीति पे जो देश के भविष्य को यूज कर रहा है। मैं आपको उनका एक ट्वीट दिखाती हूँ और उन्होंने एक इसके साथ वीडियो भी शेयर की है। वो इसमें ये कह रहे हैं इस यूथ को कि वो भरोसा दिलाते हैं कि वो सड़क से लेकर के संसद तक इंडिया आपके साथ है। अगर सरकार आपके साथ नहीं है तो विपक्ष आपके साथ है। और इसके अलावा वो कहते हैं कि वो इस पूरे मामले को सदन में उठाएंगे। तो ये क्या शो करता है? उन्होंने ये बता दिया कि उस मुद्दे पर वो सदन को चलने नहीं देंगे। और मुझे कभी-कभी ये लगता है कि ये जो 99 सीटें इन्होंने ली हैं, इससे इनका दिमाग जो है ना सातवें आसमान पे पहुंच गया है। ये आज की तारीख में इन यूथ को भटकाव के रास्ते पे लेके जा रहे हैं। बाकायदा इसका वीडियो शेयर किया उन्होंने कि मैं आपके लिए ये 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 कर दूंगा। क्या कर देंगे ये तो वक्त बताएगा। ये तो थी जो सड़कों पे चल रहा है, लेकिन दोस्तों दिल्ली की एक अदालत पर दिल्ली हाई कोर्ट हैरान है कि उसने बिना पढ़े बिना समझे दिल्ली के सीएम arvind kejriwal को जमानत दे दी, रेगुलर जमानत दे दी। गजब। अच्छा, ये जो हेडलाइंस हैं ये अच्छे संकेत नहीं है।
आपको मैं दिखाना चाहती हूँ। आप बताइए, ये इस तरीके के हेडिंग्स मैं समझती हूँ कि ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज नहीं है। दिल्ली की अदालत ने ईडी के दस्तावेज पढ़े बिना ही सीएम arvindkejriwal को दे दी थी जमानत। कहा हजारों पन्ने पढ़ने का समय नहीं है और गिरफ्तारी को बताया दुर्भावनापूर्ण। अब ये, ये जो मैंने आपको हेडलाइन बताई है, ये सच में दुखद है। और जज ने अपने फैसले में क्या कहा, इस समय हजारों पन्ने जो है उनके दस्तावेज पढ़ना संभव नहीं है, इसके बावजूद वो ईडी की कार्रवाई को क्या बताते हैं, दुर्भावनापूर्ण। और आप ये देखिए कि arvindkejriwal को जमानत दे दी गई। कोर्ट ने जमानत के खिलाफ ईडी की दलीलें सुनने से भी इनकार कर दिया। तो भाई ऐसी कौन सी आफत आ रही थी? आप पहले पूरा मैटर समझते। मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये बात, ये बात शुक्रवार को हाई कोर्ट ने कही। वैसे तो यू नो अपनी जुडिशरी पर कोई बात करने की अम, रिवाज नहीं है, लेकिन चूंकि ये बात हाई कोर्ट ने कही है निचली अदालत को कि इतनी कौन सी जल्दी पड़ी हुई थी जमानत देने की, आप पहले पूरे केस को स्टडी कर लेते हैं तब आप आगे बढ़ते हैं। और वकील से कहा कि वो अपनी दलीलें बहुत संक्षेप में पेश करें, यानी कि इतनी ज़्यादा जल्दी, इतना ज़्यादा प्रेशर, और करीब रात को 8 बजे जल्दबाजी में जमानत का आदेश जारी किया जाता है और समय की कमी के कारण आदेश को अपलोड भी नहीं किया जा सका। कमाल की बात है। मतलब ये आपको नहीं लगता कि ये किस ओर जा रहे हैं कोर्ट्स? मतलब निचली अदालत के पास समय नहीं है तो आप उसको अगले दिन पे डाल देते। क्या उसी समय जमानत देनी ज़रूरी थी क्या? कोई ऐसी बात तो थी नहीं कि उनके घर में कोई शादी थी या कोई ट्रेजेडी हो गई थी, अगले दिन भी दिया जा सकता था। आप पहले प्रॉपर पूरा उन दस्तावेजों को समझ तो लेते। अच्छा, हाई कोर्ट ने ये बात क्यों कही? क्योंकि ये दस्तावेज सब हाई कोर्ट की नज़रों से गुजरे हुए हैं। निचली अदालत के जमानत आदेश के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट ने दलील देते हुए अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एस वी राजू ने कहा कि ट्रायल कोर्ट ने ईडी की दलीलें सुनी ही नहीं और जो दस्तावेज दिए गए थे उनको देखा तक नहीं। तो ये, ये तो बहुत बड़ा मजाक हो गया ना फिर।
अब ये बातें पता चल रही हैं तो इस पर चर्चा भी हो रही है। और एसवी राजू ने ये भी कहा कि कोर्ट का कहना है कि बहुत सारे दस्तावेज दाखिल कर दिए हैं। अच्छा, ये दस्तावेज केजरीवाल की तरफ से भी दाखिल किए गए थे एंड ईडी की तरफ से भी किए गए थे, लेकिन इससे ज़्यादा गलत आदेश कोई हो नहीं सकता जो निचली अदालत ने जल्दबाजी में कर दिया था। ये बात भी एसवी राजू कह रहे हैं। और आगे वो ये कहते हैं कि कोर्ट का ये कर्तव्य है कि वो प्रस्तुत दस्तावेजों को देखे, उनसे गो थ्रू हो। ऐसे ही नहीं कि मतलब इतने सारे ईडी के ने ईडी ने अपना एक होमवर्क किया हुआ है, उन्होंने सबूत इकट्ठे किए हुए हैं, उनके पास बहुत सारे दस्तावेज हैं, कई लोगों के बयान हैं। अब उनको देखे, पढ़े, सुने, समझे, मतलब ये दोनों ही पक्षों पे लागू होता है। दोनों ही पक्षों द्वारा जो दस्तावेज दिए थे उनको देखा नहीं, और इसके अलावा ईडी को मौका ही नहीं दिया गया कि वो आगे कुछ और कार्रवाई कर सकें, कुछ अगला कदम उठा सकें। और कानून के अनुसार आदेश पारित करना अदालत का कर्तव्य है, नो डाउट, लेकिन दस्तावेजों को देखे बिना आप कैसे कह सकते हैं कि ये सही है, ये गलत है, या मतलब जो कोर्ट की भाषा है ये प्रासंगिक है, ये जहाँ ये अप्रासंगिक है। अब राजू ये भी कहते हैं कि केजरीवाल की ओर से गलत बयान दिया गया है, अदालत ने इसको स्वीकार कर लिया। क्या कहा उन्होंने, गलत गलत दस्तावेज क्या दिया जिसको कोर्ट ने शायद देखा नहीं होगा कि ईसीआईआर 22 अगस्त 2022 की है, लेकिन ये जुलाई 2022 में रजिस्टर्ड थी। और राजू ने ये तर्क भी दिया कि यदि आप दस्तावेजों पे गौर करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि ईसीआईआर अगस्त में पंजीकृत हुई थी, इसलिए जुलाई में ये जो दस्तावेज है ये उपलब्ध होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। गलत तथ्यों, गलत तारीखों पर आप इस निष्कर्ष के पहुंचते हैं कि ये सब जो कुछ भी हो रहा है गलत भावना से हो रहा है। This is really ridiculous. और ईडी ने हाईकोर्ट में ये दलील भी दी कि निचली अदालत ने इस मामले में हाईकोर्ट के पिछले आदेश की अवहेलना की। इसमें गिरफ्तारी को, मैं वही बात कर रही थी ना कि गिरफ्तारी को उचित पाया गया था। आपको याद होगा कि दिल्ली हाईकोर्ट ने arvindkejriwal की गिरफ्तारी को जायज बताया। अब आगे इसको चैलेंज दिया गया supremecourt supremecourt में जो गिरफ्तारी वाला मामला है, और दिल्ली के सीएम को ईडी की हिरासत में और फिर जेल में भेज दिया गया। और एसवी राजू ने यह भी कहा कि supremecourt ने हाईकोर्ट के आदेश पर रोक नहीं लगाई थी, इसलिए निचली अदालत arvindkejriwal के पक्ष में फैसला नहीं दे सकती। आगे सुनिए कि आगे क्या हुआ। फैसले की तुलना निष्कर्षों से करें, ये अदालत कहती है। तो ये कोई दुर्भावना नहीं है, ये एक नियम है, उन्हीं तथ्यों पर दुर्भावना पर निष्कर्ष देती है। supremecourt ने तो ये नहीं कहा कि आप उस फैसले से प्रभावित हुए बिना फैसला करें। उन्होंने कहा कि जमानत दो आधारों पर रद्द की जा सकती है, यदि प्रासंगिक तथ्यों पर विचार नहीं किया जाता और अप्रासंगिक तथ्यों पर विचार किया जाता है। आप दोस्तों जरा सा अंडरलाइन कीजिएगा जो मैं अगली बात आपसे शेयर करने जा रही हूँ। राजू ने ये भी कहा, राजू आई मीन जो ईडी के वकील हैं, सॉलिसिटर जनरल, उन्होंने कहा कि केजरीवाल की गिरफ्तारी को हाई कोर्ट ने उचित ठहराया था क्योंकि उन्होंने ईडी के नौ सम्मन को नजरअंदाज किया था। अब निचली अदालत ने विपरीत फैसला देते हुए ये पूरी तरह से विपरीत आदेश है, यानी कि ये एक बहुत बड़ा और अर्थपूर्ण फैक्टर है कि हाई कोर्ट ने arvind kejriwal की गिरफ्तारी को जायज माना और निचली अदालत उनको जमानत दे रही है। इस बात से सारा खेल उल्टा हो गया। हाई कोर्ट ने इस बात पे आश्चर्य जताया कि निचली अदालत ने जमानत आदेश जारी करते समय उसके फैसले पर विचार नहीं किया। और पीठ ये भी पूछती है कि आप कह रहे हैं कि इन सभी बिंदुओं पर विचार नहीं किया गया, आप कह रहे हैं कि हाईकोर्ट द्वारा जिन बिंदुओं पर विस्तार से विचार किया गया उन पर विचार नहीं किया गया। कमाल की बात है, जिसको मतलब इम्पोर्टेंस दी दिल्ली हाई कोर्ट ने, उनको इग्नोर मार दिया। इन वन लाइन ये है। और हाई कोर्ट के जो न्यायमूर्ति हैं सुधीर कुमार जैन और न्यायमूर्ति रविंदर डुडेजा की अवकाश पीठ ने केजरीवाल की जेल से रिहाई पर रोक लगा दी थी और इसके बाद जमानत के खिलाफ ईडी की याचिका पर तत्काल सुनवाई करने पर सहमति जताई थी। और ईडी का ये भी कहना है कि अदालत ने बिना सुनवाई किए और एजेंसी द्वारा प्रस्तुत दस्तावेजों को पढ़े बिना ही केजरीवाल को जमानत दे दी। तो दोस्तों ये अब अगर टिप्पणी दिल्ली हाई कोर्ट की है तो this is really very very serious matter कि मतलब बिना दस्तावेजों को पढ़े arvind kejriwal को जमानत दे दी। और अगर हमारी देश की जो प्रीमियर जांच एजेंसी है ईडी, अगर ये इतनी एक्टिव ना होती तो फिर देखिए क्या होता, क्योंकि arvind kejriwal सीएम हैं, उन्होंने रिजाइन नहीं किया है और बाहर आते ही उन वो पावरफुल हो जाते और फिर पावरफुल सीएम मीन्स वो सबूतों को छेड़छाड़ कर सकते हैं, टेम्पर कर सकते हैं, प्लस वो गवाहों को डरा धमका सकते हैं।
सीएम है वो आफ्टर ऑल, इस बात को इग्नोर किया निचली अदालत ने, इसको भी अंडरलाइन किया है दिल्ली हाई कोर्ट ने। तो दोस्तों, आप सब जिन लोगों ने मेरा ये वीडियो देखा है, मैं उम्मीद करती हूँ कि उनको मेरे कंटेंट पसंद आ रहे होंगे। अगर सच में ही आपको ये कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ आप इस पे अपना comment ज़रूर दीजिए। एंड अभी तक अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल को भी subscribe कर लीजिए ताकि आपको मेरे सभी कंटेंट समय से मिल सके, और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए प्लीज़। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।